हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मैं नबील है। पिछले वीडियो में हमने आईफोन 14 को 15 से कंपेयर किया और आज के वीडियो में हम करने वाले हैं कंपेयर iPhone 15 Pro Pro Max को iPhone 14 Pro Pro Max के साथ। क्यों ऐसा है और इतना तो मैं इसके लिए एक्साइटेड क्यों? क्योंकि हर साल जो है प्रो मॉडल से अगले प्रो मॉडल पे मैं अपग्रेड करता हूँ और 14 प्रो मैक्स मेरा प्राइमरी डिवाइस जो है, इससे ज्यादा क्या बेहतर हो सकता है 15 प्रो मैक्स में, ये मैं देखना चाहता हूँ, तो मैं उस पर डेफिनेटली अपग्रेड करना चाहूंगा। और इसके अंदर लीक्स के मुताबिक क्या कुछ डिफरेंसेस है वो मैं आपके सामने आज बताऊंगा आपको, ताकि आप भी अपना डिसीजन मेक कर सके कि 14 प्रो मैक्स के लिए जाना चाहिए या फिर 15 प्रो मैक्स के लिए इंतजार करना चाहिए। और अभी जिनके पास फोन है 14 प्रो मैक्स, उनको बेचकर तैयारी कर लेनी चाहिए क्या 15 प्रो मैक्स की, क्योंकि बहुत ही कम दिन बचे लॉन्च के लिए। अब सबसे पहला जो डिफरेंस आने वाला है दोस्तों, वो आने वाला है मटेरियल ऑफ द फ्रेम में। अब तक क्या आता था, ये स्टेनलेस स्टील आता था। देखो ये ब्लैक में है, ये सिल्वर में है, ये स्टेनलेस स्टील है, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही ड्यूरेबल। लेकिन अब यहाँ पे एक नॉच ऊपर जाने वाला है एप्पल, जहां पे एक लाइटर मटेरियल जो ज्यादा टफ रहेगा उससे, और वो रहने वाला है टाइटेनियम मटेरियल। तो टाइटेनियम का साइड्स वाला या टाइटेनियम के फ्रेम वाला ये नया रहेगा आईफोन 15 प्रो और 15 प्रो मैक्स। और टाइटेनियम आपने देखा ही है एप्पल वॉच अल्ट्रा के अंदर बहुत ही ड्यूरेबल है, बहुत ही रगेड है, स्क्रैचेस भी इजीली नहीं आते और फिंगरप्रिंट्स भी नहीं। स्टेनलेस स्टील के मुकाबले टफ है, स्टेनलेस स्टील के मुकाबले लाइट है, लेकिन इसके मुकाबले एक्सपेंसिव भी है, इसलिए ज्यादा प्राइस रह सकता है 15 प्रो का, प्रो मैक्स का 14 प्रो प्रो मैक्स से। और अभी जो आईफोन्स आते हैं उनके एजेस, जो प्रो मॉडल है खासतौर पे बहुत ही शार्प है, हाथ में थोड़े से चुभते हैं, लेकिन जो टाइटेनियम मटेरियल वाला आईफोन आने वाला है 15 प्रो प्रो मैक्स, उसके एजेस स्लाइटली कर्व्ड रहेंगे, जिससे हाथ में तकलीफ ना हो। अब बहुत सारे एंड्रॉइड फैन बॉयज जिन्होंने हाथ में लिया भी नहीं है 14 प्रो प्रो मैक्स या लेने वाले भी नहीं है 15 प्रो प्रो मैक्स, वो बोलेंगे भाई नथिंग फोन का कॉपी करके यहाँ पे लेके आ रहा है एप्पल, क्योंकि इसका बैक स्लाइटली कर्व्ड है। तो यहाँ पे इसके जो साइड्स है, जो फ्रेम है, उसके अंदर कर्व नहीं है नथिंग फोन 2 के, इसके बैक के ग्लास के अंदर कर्व है और यहाँ पे फ्रेम की बात हो रही है। अगला जो फर्क रहने वाला है दोस्तों, वो रहने वाला है फोन की थिकनेस में। आईफोन 14 प्रो प्रो मैक्स की जो थिकनेस है वो है अराउंड 7.85 mm, वहीं पे 15 प्रो प्रो मैक्स जो है ये 8.25 mm थिक रहने वाला है, यानी कि स्लाइटली थिकर। ऐसा क्यों है? क्योंकि इसमें बड़ी बैटरी आने वाली, कितनी बड़ी आने वाली है वो आगे बताऊंगा मैं आपको। गाइस ये जो अच्छे अच्छे फोन मैं आपको बता देता हूँ, इनको खरीदने के लिए एक अच्छा कार्ड भी आपके पास होना जरूरी है, क्योंकि अलग अलग प्लेटफॉर्म पे अलग अलग कार्ड पे बेहतरीन डिस्काउंट्स आपको मिलते हैं, जो डिस्काउंट्स आपको मिस नहीं करने चाहिए। जो कार्ड के बारे में बताना चाह रहा हूँ दोस्तों, ये है एसबीआई का कैशबैक कार्ड। इसके अंदर आपको सारे ऑनलाइन स्पेंड्स के ऊपर फाइव परसेंट का कैशबैक मिलता है, और अगर ऑफलाइन स्पेंड करते हो तो उनके ऊपर आपको मिलता है वन परसेंट का कैशबैक। और ये कार्ड कैशबैक जो है इस कार्ड में बहुत ही हैसल फ्री है। ये आपके एसबीआई कार्ड अकाउंट में ऑटो क्रेडिट हो जाएगा within two days of statement generation. और दो लाख के ऊपर एनुअल स्पेंड करते हो तो इसकी जो रिन्यूअल फी है वो भी रिवर्स हो जाती है। वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलता है on all fuel pumps in India. आप इस कार्ड से टैप टू पे कर सकते हो। ये कार्ड फास्ट एंड कन्वीनियंट है, और क्योंकि ये वीजा कार्ड है तो अक्रॉस द ग्लोब आप 24 मिलियन आउटलेट्स और इंडिया में three lakh twenty five thousand outlets पे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं फॉर पेमेंट। तो अगर आप एसबीआई के कैशबैक कार्ड के लिए अप्लाई करना है तो डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके अप्लाई कर सकते हैं। अगला जो एक मेजर डिफरेंस रहने वाला है दोस्तों, वो है म्यूट स्विच में। अभी तक के जितने भी आईफोन है सब में आपने ये म्यूट स्विच देखा होगा, जहां पे साइलेंट कर सकते हैं आप एक स्विच को टॉगल करके, लेकिन इसके अलावा इसका कोई फंक्शन नहीं है। तो इसका फंक्शन थोड़ा एनहांस करा है एप्पल 15 प्रो प्रो मैक्स में। और यहाँ पे एक्चुअल डमी मॉडल मेरे हाथ में है, जिसके ऊपर एक्चुअल 15 प्रो का केस लगा हुआ है। और इसमें आप देख सकते हैं एक्शन बटन रहेगा बिल्कुल एप्पल वॉच अल्ट्रा जैसा, जिसके अंदर आपको मल्टी फ़ंक्शन यूजेस जो है देखने मिलेंगे। यानी कि मल्टी फ़ंक्शन बटन है, साइलेंट कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। लॉन्च पे आपको पता चलेगा एक्जैक्टली क्या है, लेकिन कुछ चेंजेस यहाँ पे है ज़रूर। अगला जो मेजर चेंज है दोस्तों वो है टाइप सी पोर्ट। अब यहाँ पे क्योंकि प्रो मॉडल की बात हो रही है तो ये जो टाइप सी पोर्ट है वो स्पीड्स में बहुत ज़्यादा रहने वाला है। अभी जो लाइटनिंग पोर्ट आता है सभी आईफोन्स के अंदर तो 480 एमबीपीएस की यूएसबी 2.0 वाली जो स्पीड्स है ट्रांसफ़र वाली वो देता है। लेकिन जो ये नए प्रो मॉडल्स है 15 प्रो प्रो मैक्स, इसमें जो टाइप सी पोर्ट आने वाला है ये थंडरबोल्ट पोर्ट रहेगा और टाइप सी कैपेबिलिटीज के साथ साथ आपको 20 से लेके 40 जीबीपीएस की ट्रांसफ़र स्पीड देगा। सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, डेटा ट्रांसफ़र करना है, ये ज़्यादा इजीली हो जाएगा। साथ ही आप पेन ड्राइव वगैरह बहुत ही इजीली लगा पाएँगे इसमें और एक्सटर्नल हार्ड डिस्क भी। अभी तक के जो प्रो और प्रो मैक्स मॉडल है उसमें 3x telephoto zoom lens आपको देखने मिल जाता है, लेकिन अभी जो नया प्रो मैक्स मॉडल आने वाला है सिर्फ़ उसके लिए एप्पल पेरिस्कोप जूम लेंस का इस्तेमाल करने वाला है और आपको 6x ऑप्टिकल जूम देखने मिलेगा। लेकिन ये सिर्फ़ बड़े मॉडल के लिए है अकॉर्डिंग टू द लीक्स। अगर आप प्रो लेते हो तो शायद आपको नहीं मिले, 3x ही मिले, लेकिन प्रो मैक्स मॉडल या फिर जिसको अल्ट्रा बोलेगा एप्पल उसके अंदर आपको 6x जूम मिलेगा। तो स्लाइटली ज़्यादा जूम मिल रहा है और मे बी आपके जो पोर्ट्रेट शॉट्स है उसकी भी क्वालिटी इंप्रूव हो सकती है इससे। कैमरा के मेगापिक्सल काउंट में यहाँ पे कोई इंप्रूवमेंट शायद आपको देखना ना मिले, लेकिन एपर्चर के साथ एप्पल ज़रूर खेलेगा, कम ज़्यादा हो सकता है। और जो लाइडार स्कैनर आता है वो यहाँ पे जो 14 प्रो प्रो मैक्स में है उसके मुकाबले 15 प्रो प्रो मैक्स में थोड़ा सा एडवांस लेवल का रह सकता है और उसकी जो कैपेबिलिटी है वो भी एनहांस एप्पल कर सकता है। तो फ़ोटोज़ के अंदर आपको ऑटो फोकसिंग में या लो लाइट फ़ोटोज़ के अंदर ज़्यादा मदद होगी उससे। अभी का जो डिस्प्ले आता है आईफोन 14 प्रो और प्रो मैक्स का, ये तो एक प्रोमोशन डिस्प्ले है, ओलेड पैनल है। तो सेम प्रोमोशन डिस्प्ले और ओलेड पैनल डायनामिक आइलैंड आपको 15 प्रो प्रो मैक्स में भी देखने मिलेगा, लेकिन ये ज़्यादा power efficient display driver chip के आएगा जो ज़्यादा पावर एफिशिएंट रहेगी, 28 नैनोमीटर की चिप इस्तेमाल होगी यहाँ पे। और ना सिर्फ़ ज़्यादा पावर एफिशिएंट डिस्प्ले बल्कि ज़्यादा थिन बेजल वाले डिस्प्ले भी आपको आईफोन 15 प्रो और प्रो मैक्स में देखने मिलेंगे। तो अभी भी बेजल्स जो है थिन ही है, यूनिफॉर्म ही है, तो ऐसी यूनिफॉर्म बेजल्स मेंटेन करेगा एप्पल, लेकिन इसकी जो बेजल्स की थिकनेस है वो और कम होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक नया चिपसेट आने वाला है जो कि रहेगा ए सेवनटीन बायोनिक चिपसेट, जो सिर्फ़ आपको प्रो और प्रो मैक्स मॉडल में देखने मिलेगा। अब 14 प्रो प्रो मैक्स मॉडल का जो चिपसेट है ए सिक्सटीन बायोनिक चिपसेट, ये आपको 15 के नॉन प्रो सीरीज़ में देखने मिलेगा। नेक्स्ट जनरेशन का अल्ट्रा वाइड बैंड चिपसेट भी आपको देखने मिलेगा, जिससे आप ज़्यादा अच्छे से एयर टैग्स और दूसरे एप्पल के एक्सेसरीज ढूंढ पाएँगे। और ये ए सेवनटीन बायोनिक जो चिपसेट रहेगा ये सिर्फ़ थ्री नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी में बना रहेगा, तो ज़्यादा पावर एफिशिएंट ये भी रहेगा, साथ ही आपका डिस्प्ले भी पावर एफिशिएंट रहेगा। 14 प्रो प्रो मैक्स के अंदर आता है क्वालकॉम X65 मोडेम, जबकि 15 प्रो प्रो मैक्स में आपको X70 मोडेम देखने मिलेगा। iPhone 14 Pro Pro Max के अंदर वाईफाई 6 आता है, जबकि 15 प्रो सीरीज़ के अंदर आपको वाईफाई 6E फाइनली देखने मिल जाएगा। तो ज़्यादा वाईफाई स्पीड्स आप वहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हो। अपग्रेडेड रैम भी आपको देखने मिलेगा। 14 प्रो प्रो मैक्स के अंदर आपको सिक्स जीबी का रैम देखने मिलता है, जबकि बताया जा रहा है अकॉर्डिंग टू द लीक्स कि एट जीबी का रैम जो है 15 के प्रो सीरीज़ में आपको मिलेंगे। चार्जिंग में भी इंप्रूवमेंट देखने मिलने वाला है। अभी तक जितने भी आईफोन्स है उसमें जो 14 प्रो प्रो मैक्स है वो मैक्सिमम 27 वॉट की चार्जिंग सपोर्ट करते हैं। 15 प्रो प्रो मैक्स के अंदर 35 वॉट की फास्ट चार्जिंग आपको देखने मिलेगी, ताकि एप्पल अपने 35 वॉट के चार्जर को भी बेच सके और आपको फास्टर चार्जिंग भी मिले। और वायरलेस चार्जिंग में ची टू टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल यहाँ पे एप्पल करने वाला है, जिसकी वजह से जो थर्ड पार्टी एक्सेसरीज होती है, जो कि नॉन मैगसेफ होती है, उनके साथ भी आपको 15 वॉट की चार्जिंग देखने मिले, जो कि अभी कैप्ड है 7.5 वॉट्स पे। और अच्छी खबर ये भी आ रही है दोस्तों कि जो बेस स्टोरेज वेरिएंट है, जो कि 14 प्रो सीरीज के अंदर से 128 जीबी का आता था, यहाँ पे आपको 256 जीबी स्टोरेज वेरिएंट से जो है ये नई प्रो सीरीज स्टार्ट होगी। और ये भी बताया जा रहा है कि टू टेराबाइट तक जाएगी। अब टू टेराबाइट थोड़ा ओवरकिल हो गया। मेरा भी वन टीबी का फोन है ये फोर्टीन प्रो मैक्स, जिसमें मैं तीन सौ चार सौ जीबी भर चुका हूं अभी तक, तो वन टीबी शायद मोर देन इनफ होता है। फिर भी हो सकता है कुछ कैमरा कैपेबिलिटीज ऐसे लेके आए एप्पल जिसमें ज्यादा मेमोरी का इस्तेमाल हो, टू टीबी का भी ऑप्शन एप्पल दे सकता है इस बार। 14 प्रो प्रो मैक्स में आपको सिल्वर, पर्पल, स्पेस ब्लैक और गोल्ड कलर मिलते थे, लेकिन 15 प्रो सीरीज के अंदर आपको शायद गोल्ड कलर देखने ना मिले और ये चार कलर ऑप्शंस आपको देखने मिलेंगे, जो कि रहेगा सिल्वर, स्पेस ब्लैक, ग्रे और डार्क ब्लू। अब ये जो ग्रे है ये टाइटेनियम भी कहलाया जा सकता है या फिर टाइटन, लेकिन देखने में बहुत ही प्यारा है। और iPhone 15 प्रो सीरीज के अंदर आपको कलर मैच एक टाइप सी केबल भी देखने मिलेगी, जो कि ब्रेडेड रहेगी, जो कि काफी सही चीज है, क्योंकि बहुत ही इजीली एप्पल के लाइटनिंग केबल्स ब्रेक हो जाते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट अपग्रेड यहाँ पे जो मुझे लग रहा है दोस्तों इन फोन्स के अंदर 15 प्रो और प्रो मैक्स में, वो रहेगी बैटरी। 14 प्रो में आपको 3200 mAh कैपेसिटी की बैटरी मिलती है, जबकि 15 प्रो में ये बैटरी का साइज बढ़ के हो जाएगा 3650 mAh और 14 प्रो मैक्स में आपको मिलती है 4323 mAh कैपेसिटी की बैटरी, जबकि 15 प्रो मैक्स में आपको 4852 mAh कैपेसिटी की बैटरी मिलेगी, जो कि मैसिव रहने वाली है। प्लीज आप अपने एंड्रॉइड फोन की बैटरी के साथ कंपेयर मत करना, उससे कई ज्यादा बैटरी लाइफ निकाल के देते हैं ये आईफोन की प्रो सीरीज। तो ये एक ह्यूमंगस अपग्रेड रहेगा, डिस्प्ले ज्यादा एफिशिएंट, चिपसेट ज्यादा एफिशिएंट और यहाँ पे बैटरी बड़ी, तो बहुत ज्यादा बेहतर बैटरी लाइफ जरूर निकाल के देंगे 15 प्रो सीरीज 14 प्रो के मुकाबले। अब फाइनल चीज पे आ जाते हैं दोस्तों, जो कि रहेगी प्राइसिंग। तो according to the leaks 14 pro pro max से हंड्रेड डॉलर्स एक्सपेंसिव रहेंगे एमआरपी के मामले में 15 प्रो और प्रो मैक्स। अभी एक्सपेंसिव होना डेफिनेटली जो है यहाँ पे जस्टिफाइड है, क्योंकि नया टाइटेनियम का फ्रेम, ज्यादा स्टोरेज, ज्यादा रैम, नया चिपसेट, बेटर डिस्प्ले और बड़ी बैटरी जो है इसमें एप्पल देने वाला है, साथ ही एक थंडरबोल्ट पोर्ट भी। लेकिन अगर इंडियन रुपीज में हम कैलकुलेट करें तो ये हंड्रेड डॉलर्स का डिफरेंस साढ़े आठ हजार रुपए का डिफरेंस नहीं होता, जो कि आज का एक्सचेंज रेट है। ये होता है तकरीबन बीस हजार रुपए का डिफरेंस, क्योंकि कस्टम ड्यूटी, जीएसटी और बहुत सारी चीजें लगती है इंडिया में। तो बीस हजार रुपए का डिफरेंस ये, और क्योंकि अभी 14 प्रो प्रो मैक्स ग्लोबल वाले तो एटी नाइनटी थाउजेंड रुपीज में मिल जा रहे हैं, तो fifty to sixty thousand rupees का डिफरेंस रहेगा आईफोन 15 प्रो और प्रो मैक्स के लॉन्च प्राइस का आईफोन 14 और 14 प्रो के प्राइस से। तो आपको क्या ये वर्दी अपग्रेड लग रहा है? क्या पचास साठ हजार रुपए एक्स्ट्रा डाल के ये नए 15 प्रो और प्रो मैक्स लेने चाहिए? मुझे कमेंट करके जरूर बताना। बाकी जिनके पास पैसा है और जिनको शौक है वो दो बार तो सोचेंगे नहीं ये फोन लेने के पहले। आप बताइए आप क्या सोचते हैं इसके बारे में। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.